देश भर में पंच दिवसीय दीपोत्सव का त्योहार दीपावली लोग धूमधाम से मना रहे हैं। राजधानी दिल्ली के बाजारों में खरीदारी के लिए लोगों की जबरदस्त भीड़ दिख रहा है। Confederation of all India CAT के राष्ट्रीय महामंत्री और सांसद प्रवीण खंडेलवाल ने गुरुवार को कहा कि अब तक चार दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपए का व्यापार हो चुका है। उन्होंने कहा कि हमें उम्मीद है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की अर्थव्यवस्था मजबूत बनी रहेगी। सांसद एवं कैट महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने राजधानी नई दिल्ली स्थित 925 बटा एक नाईवाला, करोल बाग के कैट मुख्यालय में दीपावली के विशेष पूजा के अवसर पर बताया कि इस वर्ष चार दशमलव दो पाँच लाख करोड़ रुपए का कारोबार हो चुका है, जो अब तक रिकॉर्ड व्यापार है। उन्होंने कहा कि इस बार ज्यादातर लोगों ने चीनी उत्पादों को नकारते हुए पूरी तरह से भारतीय उत्पाद को प्राथमिकता दी है। भाजपा सांसद ने कहा कि आज देश के करीब हर कोने में दीपावली का पर्व बेहद उत्साह, उमंग और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। खंडेलवाल ने कहा कि कैट राजधानी नई दिल्ली सहित सभी देशवासियों का आभार व्यक्त करता है, जिन्होंने इस दिवाली पर स्थानीय उत्पादों को खरीद कर देश की अर्थव्यवस्था को सशक्त बनाने में योगदान दिया। उन्होंने कहा कि लोगों ने एक बार फिर सिद्ध कर दिया कि त्योहार भारत की अर्थव्यवस्था का एक बड़ा और अभिन्न हिस्सा है। कैट मुख्यालय में दीपावली की पूजा के बाद कहा कि इस वर्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वोकल फॉर लोकल अभियान के तहत भारतीय सामान की खरीद में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई। कैट महामंत्री प्रवीण खंडेलवाल ने कहा कि लोगों ने दीपावली त्योहार के अवसर पर जमकर खरीदारी की। उन्होंने कहा कि देश के अधिकांश बाजारों में चारों ओर दीपों की जगमगाहट और रंग बिरंगी सजावट ने खरीदारी के माहौल को और आनंदमय बना दिया। हालांकि देश के कुछ हिस्सों में दीपावली का पर्व कल भी मनाया जाएगा, लेकिन इससे लोगों के उत्साह में कोई कमी नहीं आई है। खंडेलवाल ने कहा कि अयोध्या में प्रभु श्रीराम का मंदिर बनने के बाद देश में यह पहली दीपावली है, इसलिए भी लोगों में उमंग बहुत ज्यादा है। खंडेलवाल ने कहा कि आज भी बाजारों से अधिकांश लोगों ने मिट्टी के दिए, श्री लक्ष्मी और श्री गणेश जी की प्रतिमा, घर की सजावट के सामान, वंदनवार, फूल पत्तियां एवं पूजा पाठ का सामान, बिजली की रंग बिरंगी लड़ियां, मिठाई एवं नमकीन, कपड़े, हैंडीक्राफ्ट आइटम्स, उपहार की वस्तुएं, फुटवियर, मेकअप का सामान, कॉस्मेटिक्स, सोने चांदी के सामान और अन्य घरेलू उत्पादों की खरीदारी की है। इससे स्थानीय व्यापारियों और कारीगरों को बहुत लाभ मिला है। उन्होंने कहा कि दीपावली के कारोबार को देखते हुए व्यापारी इससे उत्साहित हैं। कारोबारी अब देव उठनी एकादशी 12 नवंबर से शुरू होने वाले शादियों के सीजन पर बड़े व्यापार की उम्मीद लगाए बैठे हैं।